बहुत हुआ चुए बिल्ली का खेल अत्ता बस हमारी जमीन हमारी मात्रों भूमी को बंजर करने का जो गुना आखी विप्स ने किया है उसकी भरपाई करनी होगी हमारे नुक्सान के बदले तुम लोगों का एक छोटी सी कीमत चुकानी होगी पचास करोड के हीरे पचास करोड के हीरे तुम लोगों के पास सिर्फ दोन दिवस आहे दोन दिवस कीमत चुका दो और इन लोगों को लेके जाओ जरासी भी होशारी की ना ये धमकी नहीं है चितावनिया है चितावनी ऐसे नहीं पहुचे तो पहले चोविस्तास में एक और दूसरे चोविस्तास में दूसरे खो एक घंटे में हम लोग सरखपूर फेक्टरी बहुच जाएंगे ये लोग कल गामवालों ने फिरसे फेक्टरी में अन्गामा किया था पर थरभी पेके और कुछ लोगों को नुकसान भी पहुचा दिए ये लोग समझते क्यों नी कि यहम से जीत नहीं सकते पाल दूगा जग अन्तर चा मुआवजा ओफर कर रही थी ले लेना चेके था नहीं अपनी जित पर अलें जंडा उठाकर खड़ें पता ने क्या चाहते हैं ये लोग प्रणाव क्या जोखे नहीं जोखे लिए ये वह मेरी कार सुरह खड़ाब हो गये वह अप लोग देख लेंगे जरागे जरागे जरूरा जरूरूर वैसे आपको जाना कहा है हमारे साथ आजाए आजिए आए मिन अपको छोड़ देते हैं और देखे जोड़ेते हैं देखे आप अपनी कार की बिल्कुल जिन्ता मत कीजिए वह सुरक्षित सर्विस एंटर पहुँच जाएगे सच मुझ यह सर्थ गाड़ी के नंबर से पता चला एक यह ड्राइवर आरके वेप्स कंपनी का ड्राइवर है आमने कंपनी वालों को इंफार्म किया है वो लोग आते ही होंगे बिल्कुल पास से गोली मारी है वांड ब्लैंक यह टायर के मार्क्स लगता है यहां कोई दूसरी गाड़ी थी पास पास देखो कुछ और मिलता है क्या इसकी गाड़ी देखते हैं तीन तीन लैप्टोप है गाड़ी के अंदर लट्टा गाड़ी में ड्रेवर के अलावाब और भी लोग थे सर तीन मोबाइल तूटे वे वां मिले घाड़ी के बास और यहां गाड़ी के अंदर तीन लैप्टोप इन तीनों के मोबाइल्स किटनापर नहीं चीने होगी और इनने तोड़ दिया थाकि लोकेशन ट्रेस नहीं पाए इसक्यूज में आप जी में विक्रान थूँ आर के विप्स कंपनी का सी यो और यह मेरी चीफ फंक्शनल ओफिसर मालनी है हलो सर कौन था इस गाड़ी में आपको मालू मैं अब है मुरली और संजीव वो तीनों हमारे टॉप के एग्जेकिटिव से हमारे फैक्टरी के काम से सरकपूर गए हुए थे परदर्शन, बवाल यह सब तो होते ही रहता था लेकिन इतनी बड़ी बात होगी इसकी उमीद नहीं थी ठीक है आपराण हुआ है तो फिरोती के लिए कॉल जरूर आएगा ऐसा कोई भी कॉल आप लोगों को आए पहले आप हमें इंफर्म करेंगे शर सर तो ऐसे भी खुणी नहीं यह पर कोई असुराग नहीं है नहीं किसी को कुछ पता है तो जब तक वो लोग कॉल नहीं करते हैं हम कुछ नहीं कर सकता है अंकर बाड़ी का फॉरंसी क्लाब पेजवादा था मस्या जाए किटनाप इसके बारे में जानकारी चाहिए तो इस लिंक को चेक करा हूँ हमारी जमीन हमारी मात्रुपुमी को बच्चर करने का जो कुना मार के दिप्स तक दिया है उसकी परपाई करनी होगी पचास करोड के एरे तुम लोगों के पास तौन दिवस आहे तौन दिवस जराजी भी हो शारी की नहीं सर इसने तो जान से मार दिया है सर यह यह वीडियो वो लोग टिवी पर दिखा रहे एकनि फुटेज चैनल वालों को मिला का अस है? यह इस तरह का पुटीज आप लोग नेशनल टिवी पर दिखाते हो है कि आचार सरील है कि निकुरी में अब कोयों कि नीती क्या नहीं तूम लोगों में अभिपने जिमेदारी तो समझ ले रभषा स्वेख लिखते हैं अंणופ ऐसके बदि पर क्या गुजरती होगी उसके पद्धि पर क्या गुजरती होगी उसके बेचारी बाच् don par kya गुजरती होगी सोचा कभी नएंगी बस चैनल का ट्यरभी बड़ा तो आर पेसे आ जाएंगे सर इतना नहीं सोचा जैसे फुटेज मिला हमने कहां से मिला फुटेज? कहां से मिला फुटेज? सर वो फुटेज मुझे मिला था कहां से? किसी ने दिया था मुझे किसने दिया था? सर वो तो मुझे नहीं बता अन्य? दो गंटे पहले मुझे कंजान नंबर से फोन आया उसने कहा कि उसके पास RK Vips कंपनी के खिलाफ कुछ सबूत है कि कैसे सरकपूर की बंजर जमीन के पीछे उन लोगों का हाथ है तो आप मिले हो उसे? सब मैं मिलने तो गई थी और काफी देर इंतजार भी किया सरे इसके अलावा मैं शूच्छ भी नहीं जानती रास्ते चलते तीन लोगो किड्नाप हो जाते हैं किसी को फिरती के लिए कॉल नहीं आता है कि फुते जाती है तो आपके पास क्यों कि कि system और के पास क्योंनी याइ फुते सब क्यू्कि ये पूरा मैटर् तो तुम्हें से लगता है कि इन सब के पीछे गाउवालों काहता है। पता नहीं सर्व यह मैटर दो तीन साथ से चल रहा है। गाउवालों ने प्रोटेस्ट भी की थी, धमक्या भी दी। यहां तक की पथरबाजी भी हुई थी। लेकिन गाउवाले सचमुछ ऐसा कुछ कर सकते हैं। इस बात का मुझे कोई आइडिया नहीं। हम पता लगा लेंगे। सब पता लगा लेंगे। कौन है इसके पीछे। नहीं छोड़ेंगे हम किसी कोई। आये सर। सर यह सुदादर है। सरकपुर गाउ का सरपंच। देखो साब यह सुदादर है। कि अम कंपोनी वाले खिलाब आंदोलन कर रहे है। और यह अमारी हक्की लड़ाई है। सालों से चल रही है। लेकिन लेकिन साब हमने कोई गलत काम नहीं किया। साब लेकिन उस वीडियो में जो लोग थे वो तो गाउ कहीं लग रहे थे। उनकी बोली और वो जो हत्यार था वो तो गाउ कहीं है। है ना साब। लेकिन यह लोग वो लोग नहीं है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं साब। कि कोई जान बुचकर हमारे गावालों को फसाना चाहता है। अच्छा इस मामले में पहले भी कोई हिंसा की बारदात हुई है। सार में तीन-चार लोग है। और शंकर। बंचरो! बंचरो! टीया अप्ताताव सहेंगे। नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे। यह थ्रक्ट्री नहीं चल ले डएटेंगे। यह में तीन लोग है। हमने इनको कई बार गिड़तार किया। वानिंग भी दिये, मगर कोई असर नहीं होता है। असर कैसा पड़ेगा साफ, इन कम्पनी ओले लोगों ने इनका सब कुछ बरबाद कर दिया है। यह लोग गलत लोग नहीं है साफ, मैं जानता हूना इनको। क्या हुआ क्या इनका साफ? सब विनाएक ने लाखों का करजा लिया है, लेकिन करजा चुका नहीं पया है। चुकाएगा कैसा सर? उसकी जमीन, यह फैक्टरिज से निकलने वाले केमिकल्स और जहर की वज़े से, जमीन बिल्कुल बंजर हो गई। और वो बेचना भी चाहता था, लेकिन जमीन कोई खरिदने वाला नहीं आया। और अशंकर, उसका भी वह ही हाल है। उसका परिवार भूका मर रहे है सर, ना खेत, ना पैसा। अरे किश्वर्त, उसके बाबा ने तो पैसों की तंगी की वज़ेसे आत्मत्या कर ली। तो आप भी बताइए, इसका जिम्मेदर को न है। ये तिनों का है। पता नहीं साब। देखो साब, हम लोग सिधे सदे लोग है। हमारा सब कुछ तो जमीन है। अगर जमीन ही बंजर हो गई, तो हम लोग क्या करेंगे। और हमारी इस हालत पर किसी की भी नजर नहीं पड़ती। क्यों। हम लोग गरीब है इसलिए। देखो साब, मगर हम हारने वाला मेंसे नहीं है। हम डट के मुकाबला करेंगे। हम अपना हक, लेकर रहेंगे। यह विनायक, शंकर और किशोर इन त्यूनों के पास क्रिटनापिंग करने का मोटिफ तो है। सर मुझे तो लगता है यही तीनों है। हाँ, लगता तो है। तो हमारे पास सबूत नहीं है। वो फुटेज। फुटेज फिर से देखते हैं। शायद कोई सुरागात लग जाए। पचास करोड के हीरे। तुम लोगों के पास दौन तिवस आहे। दौन तिवस जरासी भी होशारी की ना। पैसे नहीं पहुचे तो पहले चुविस तास में एक और दूसरे चुविस तास में दूसरे को नहीं, सर। यह लोग तो काफे शाथ है। यह वीडियो इस तरह से शूट किया गया कि इसकी लोकेशन यह किसी भी चीज के बारे में कुछ पतानी चल रहा। सर। सर, आगे वीडियो में कुछ हल्का सब्धिक्राएं शायत, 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 कामकाव पत्थर, जरैंक मिट्स्टों? स्वेड, जूम करें सर, इस तो पत्थर है, जर, पत्थर के दो चट्टाने, इसे बार कहा है सरी? मुझे यह गुफाँ यह से बुछ लगता है, खंडर होते हैंगा? पुर्भी चेक करो, इस गाउं के आसपास कुछ गुफाँ या खंडर वगरा है किया? कुफा है तो बहुत सारी है लेकिन सब को चेक करने में तो काफी टाइम लग जाने पर हमारे बास वक्त ही तो नहीं है सिर्फ आठ गंटे बचे आठ गंटे के अंदर अमने कुछ नहीं किया तो और एक जाम चली जाए गिया और एक खुन होगा एक नट ये पुर्वी जरा वीडियो फेसे रिवाइन करने है अभी प्ले करो लेकिन ये बैक्ग्राउंड की आवाज बढ़ा दो आगे वाली आवाज बंद कर दो पानी पानी की आवाज लगती है देखो आसपास कोई जरना या नदी बगरा है क्या एक नदी तो है सर उस तरफ ही कुफा है जिसके पास से नदी गुजरती है तरफ पास से नदी पास से नदी बढ़ा है यहां तो काफी हंदे रहा है पास सब्सक्राइब करें लेकिन आने में देर हो गए लगता है उन गावालों को बता कर हमने गल्ती करती है किनी में से किसे ने खबर दी होगी है अब अगर यह अब है जिसको मारा थे उसकी लाश का है अब है तो मर चुका है पर यह क्या है ऐचे शे वजे सर मुझा लगता कि हमारे पास और कोई जारा ने हैं हमें उनके डिमांड मान लेनी रटेशे और आपका रागे एक आर आँ एक बार बात मानेंगे तो बार बार यही करेंगे आप अपलो winner कंके दिमां कि अ थुष्टे लोगों की फैसों से जहाभा की है वो लोग अप़ी जिंदा है या नहीं, हो सकता है उन लोगों ने उने पहले ही मार दिया, क्योंकि किड्नापिं केश में अकसर ही होता है, वो लोग जादा देर तक छुप नहीं सकते, पिछली बार भी हम उन तक पहुंची गए थे बस थोड़ी से देर हो गई, सर लेकिन इस सर, आप ही बताईए, क्या कंपनी के एंप्लोई इस कंपनी की जिम्मधारी नहीं है, वो लो कंपनी के काम से गए थे, उसी के वज़े से मुसीबत में भसे, अब अगर उने कुछ हो जाता है तो हम लोगों को क्या चबाप रेंगे सर, हाँ सर, और उस वीडियो के वज़े स आपको क्या करना है, मुझे लगता है कि तुम दोनों बिल्कुल सही कह रही हो, हमारे पास और कोई आप्शन नहीं है, हम उन्हें हीरा दे देते हैं, क्योंकि मैं अपने इंप्लोईज के जान को जोखिम में नहीं डाल सकता, प्लीज सर, अरे सीमा चल्दी सार, आपका इंत देविव शुरू करें, लेट्स दो इट, हमारे पास वक्त नहीं है, चलो, आर्के विप्स कंपनी के सीओ, मिस्टर विकरांत, एक बहुती इंपॉर्टन अनॉंस्मेंट करना चाहते हैं, आइए उनसे बात करते हैं, मिस्टर विकरांत, आपनी इतनी अर्जनसी में क्यो ग उन्हें किसी तरह की कोई शतीर ना दे, प्लीज, इट्स रिक्वेस्ट, देखिए इस स्क्रीन पर जो नम्मर्स फ्लैश होंगे, किड्नैपर्स मुझे उन नम्मर्स पर फोन करके उनको हीरा कब कहां और कैसे चाहिए, हमें बता सकते हैं, प्लीज, डोंट हाम तेंक यू सो मच्छ, तेंक यू. अभी अभी आपने आर्के विप्स कंपनी के सीओ, मिस्टर विक्रांग को सुना, उन्होंने किड्नापर्स की मांग मां ली हैं, उन्होंने किड्नापर्स से अपील की है कि वो उनके लोगों को छोड़ दे, यहां दूसरी टरफ CID यह सर्प, इंटिव्यू ओन एर हो चुका है, ठीक है, वोज़ नंबरे उसको सर्विलेंस पर डाल दो, कभी भी फोन आ सकता है उन्हों का अलो, मैं किनने पर बॉल रहा हूं, किनने आपर, सुनो, वो जो ही रहना, तुम लेके आना, इधर तेर कोई चानेगा है, वो भी आ के मैं, मैं क्यों, हाँ तू, और कोई शानपती मत करना, परना इन दोलों के साथ साथ तेरे को भी जान से मार देंगे, एड्रेस पर जाये मोबाइल पर, तेरे लेकर उत्तरी जा के खड़े रहने का, वापास आगे का बताने के लिए में फोन करूंगा, मैं, मैंनी जाओंगी आप लीज किसी और को भेज दीजे, देखो डरो मत, तुम्हें कुछ नहीं हो, हम है ना, देखो हमारे उन दोनों इंपलाईस की जान तुभारे हाथ में, हमारे पास दूसरा कोई जारा नहीं है, लेकिन, लेकिन मैं क्यू जाओंगी हाँ, अगर उन लोग ने तुछे मार तुम मेरे फामिली का क्या होगा, नहीं, मैं नहीं जाओंगी, मैंने कहा ना, तुम्हें कुछ नहीं होगा, जिस रिलाक्स, ओके, ये टाबलेट ले लो, इससे तुम्हें स्ट्रेस कम होगा, लो, तुम्हें अगेला नहीं ठोड़ए हैं, अम लोग आस पास ही होंगे, वो लोग ने क्या कहा, अगर मैंने कोई भी होशारी की, तो वो मुझे मार देंगे. सर, ये बिलकुल सही कह रही है, ये भी मारी जाएगी, और साथ मेरे वो दोनों इंपलोईज भी मारे जाएगे. सर, वो लोग जो डिमांड्स मांग रहे हैं, हमें मान लेना चाहिए. कोई पानी तो पिला दो कम से कम. देखिए, मुझे अस्तमाय, मुझे बरी दबा दे दो. अर दबा दी तो कम से कम, मेरी आखे तो खोल दो. मेरा तम गुठ लाएग, प्लीज मुझे खोल दो. छोड़ दो हमें, देखो तुमें, पैसे तो मिली जाएगे. पानी पीना है, ना? पानी चाहिए, ना? ले. अरे, कोई मुझे दबा तो देदो. अरे, कोई पीना है, लाएगे तो. झाल झाल यहां से बाए जाओ, आगे 200 मेटर पर कच्ची पक्टंडी मिलेगी, उसमें चलती जाओ, आखीर में जाके एक नदी मिलेगी, उसको पाल करके वहाँ पे खड़ी हो जाओ, और हाँ, पौन साथ में ही रखना, मैं फिस्टे कॉल करूंगा, झाल झाल यह सीमा की कहानी तो इस केस में नया मुडले के आगी, वैसे पूरवी तुमारे आइडिया ने कमाल करती है, साथ, पौरवी, सर, एक क्लू मिला है, क्या? यह सीमा आप यहीं सरकपूर का इश्यू कवर नहीं करती, तरसल यह भी उसी गाउं को बिलॉंग करती है, क्या? हाँ, सर, पढ़ाई कुतम करने के बाद यह शहर चले गए थी, लेकिन इसका परिवार अब भी उसी गाउं में है, और इस फैक्टरी के वज़े से उन लोगों का पी काफी नुक्सान हो है, पुर सीमा ने यह बाद तो हमें ने बताई, यह सर, इसा कोई जिख्री ने किया उसने, वही तो, इसका मतलब है सर, इस, सीमा के पास जो मोटिव तो था इस सब में शामिल होने के लिए, हाँ, वो सकता है, वो पेंडराइब भी उसी को मिला, वो किटनापर्स का फोन कॉल भी उसी को आया, हाँ, सर, और किटनापर्स ने भी हीरे पहुँचाने के लिए उसी को ही चुना है, इस सीमा को कहीं भी अकेले जाने नहीं देना चाहिए, इस पर कड़ी नज़र अखनी चाहिए, कुछ इस तरह से, उसे मालुम तक होना नहीं चाहिए, उसे पता तर नहीं चाहिए, और नहीं उन किड्नैपस को. हाँ. पंकच, यह एक माइक्रो ट्रैकर है. बस अभी हमें किसी भी तरह यह कैप्सुल सीमा को खिलाना है. हमारा काम भी हो जाएगा और उसको पता भी ने चलेगा. कर दो कर दो प्रूबावार अगर चुछ प्रूबाद से घाज़ जिए झाल करता हुएंगा झाल हुआ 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 है कर दो कर दो कर दो तुहां पे रुकी है वेले ट्रेनर जब कहीं से भी आ सकता है वह कर दो कर दो ड्रों वो इस द्रोन पर बांदो लेकिन इस सा बोला जाये विशा करो नोटिंगी नहीं जल्दी करो एरे द्रोन पर बांद रहे हैं यह तो जा रहा है अरे यार निकल गये तो कुछ नहीं कर पाएंगे वहा है यह तो यह तो अब तो हीरे भी उनके पास है सर इस तरफ से कोई आवाज आ रहे सर संजीफ मुर्ली मुर्ली चलो कम से कम जिन्दा तो है जाते जाते यहां पर डाल दिया लगता है मिस्टर विकरांथ यह संजीफ और मुर्ली यह में मिल गये हैं और दोनों की हालोत बहुत खराब है आप एक काम कीजिए हमारी कमपणी का गेस्ट हाउस पास मही है उनको वहां पर लेकर आई है सारी मेडिकल फैसलिटीज उन्हें वहीं पर मिल जाएगी ठीक है सार यह संजीव और मुर्ली कम से कम इन दोनों के जान तो पच गई हाँ पर वो लोग है कौन? है कौन वो लोग? एक आदमे की जान ने थी पचास करोड की हीरे चुरा है बस हाथ लगने हमाले थे लेकिन बाल बाल बच गए पर हमें एक सुराथ तक नहीं मिला एक सुराथ तक नहीं मिला पर वी कुछ पता चला यह तीन लोग विनायक, शंकर और किशोर इन दो दिनों में कहां थे? सेर पोलिस इन पर नजर तो रखे हुए थी लेकि सर यह विनायक कि कुछ घंटों के लिए गायब हुआ तो था अच्छा कहां गया था, किसी को बता नहीं पर यह काम गाम वालों का होगा ऐसा लगता नहीं है कि सब करना उनके बस की बात होगी क्या यह द्रोन वगर का इस्तमाल करना सेभी जीत आजकल आजकल यह ड्रोन खरीदना कोई बड़ी बात नहीं है इंटरनेट में मिल जाता है सार कोई भी खरीच सकता है क्या अंकर तो केस्टाउस में है एक बार जी संजीव और मुरली होश में आ जाये सारी कानी साप होजाएगे संजीव और मुरली अब तो हमारी सारी उमीद संजीव और मुरली पर ही है आप दो हमारी सारी किसे अगरा तो हमारी आप धुआ आप एंट इंग आप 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 झाल झाल सर्थ, मैंने इन की चीखने की आवाज सुनी, तुम्हें भाग के आए, और मैंने किसी को यहां से भागते हुए देखा। सर, हमें तो लगा था कि सब कुछ खत्म हो गया, सब कुछ ठीक हो गया, सर उन्हें तो हीरे भी मिल गए थे ना, फिर ये सब, ये खून, देखे ना सर, मुरली अभी तक कितने सद्मे में है, आप लोगों में से किसी ने उसका चेरा देखा क्या, नहीं सर, पंकच से पूछते है, शायद उसने उसादमी का चेरा देखा, पंकच का है, पंकच दूसरे कमरे में है, डॉक्टर सुने चेक कर ला, मैं देखता हूँ, पंकच? तुम ठीको? He's absolutely fine now. Thank you. क्या हुआ किया था है यह पर अग्जक्ली? Sir, I'm really sorry, sir. मेरी आख लग गे थी. Sir, actually, हो यूँ कि मैं, Sanjiyv और मुरली के कमरे में गया, तो वो बाहराया हौल में, हौल में भी लोग बाहराय थे. पास में एक कॉरिडूर के पास कांस टूटा उसकी आवास से मैं उस तरफ भागा जैसे वहां पहुंचा सर तो मैं देख रहा था क्या हुआ पीछे से सर बहुत जोर से डंडा मारा सर किसीने जिस आदमी ने डंडा मारा तुमने इसका चेरा देखा मतलब गाउं का कोई आदमी था क्या हां वो तो गाउंवाले ही होगा सर उनलोगों को हीरे मिलने के बाद भी उन्होंने संजीव और मुडली को छोड़ा था फिर ही है से शाया संजीव ने कुछ ऐसा देख लिया हो जो उसे नहीं देखना चाहिए था उनको खत्रा हो सकता था इसलिए सर अगर संजीव ने कुछ ऐसा देख लिया था तो फिर उन्होंने संजीव को पहले क्यों नहीं मारा पहले नहीं मार पाए इसलिए तो यहां पर आ है पूरा कर बनता फिर भी को नी कांच तोड़के अंदर आया है ना कि अ कि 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 अभी कैसे तोड़ा तो बाहर की तरफ से ही गया है कि अधिया है यह देखा यह देखा यह चक्कर है यह चक्कर है यह मार दिया संजीव को मार दिया और यह लोग यह लोग मुझे भी नहीं छोड़ेंगे पुछने होगा तुम्हें अगर मार नहीं होता तो वो वैसे ही मारतेता संजीव के पास आखरी बार कौन गया थे जी मैं गया था करीब एक बजे उनको होश आय था बस थोड़ी देर के लिए और होश में आते ही वो प्रीती जी से बात करना चाते थे तो फिर बात किया जी सर जब डॉक्टर ने मुझे बताया तो मैं उनसे इंकी अम्रे में मिलने गई थे वो जल से जल अपने फैमिली के पास पुछना चाहते थे मैंने उनसे कहा कि कल सुबे तक हम उनके पास पहुचा देंगे फिर वो सो गए और सर हमारी भी हाँ आख लगए थे करीबन तीन बजे के आसपास उनकी कमरे से चीखने की आवाज है वहां जाकर देखा तो सर फुई गाव का आईमी बिकुल मेरे पास ने भाग रहा था अब अगर कोई वहां से अंदर आएगा तो उसके पैरों से लगके कांच के तुकड़े थोड़े आगे की तरह पहलने चाहिए थे लेकिन कमाल की बात यह है कि कांच के तुकड़े आगे मिले ही नहीं सिर्फ और सिर्फ खिड़की के पास ही रह गए पता है कैसे है वह ऐसे क्यूकि कोई खिड़की से अंदर आया हीनी सिर्फ कांच तोड़के खिड़की गा वोह वहां से भागग गया यह कैसी बात ने कर रहे हैं अगर कोई कम्रेम अया ही ने तो संजीव का खुन कैसे किया नहीं किया खुन उसने नहीं किया अब मेरा सवाल आप से है प्रिती जी, अगर कोई बाहर से अंदर नहीं आया, तो रात के तीन बजे आपने किसी को अंदर से बाहर जाते हुए कैसे देखा? तुमने उस खूनी को नहीं देखा, वो इसलिए, क्योंकि उस खूनी कोई और नहीं, तुम खुद हो. प्रिती, संजीव ने जब मुझे मिलने के लिए बुलाया, तो वो बहुत परिशान था, उसने मुझे बताया, कि उसने गूफा के अंदर कुछ देखा था. अरे, कोई पाड़ी दो पिला दो यार, यह क्या बखवास कर रही हो तुम? इसा कुछ भी नहीं है, संजीव को सच्चा ही पता चल गए थी, कि मुरली का किटनाप नहीं हुआ है, बलकि वो खुद इस प्लान में शामिल है, वो जा कर पुलीस को सब कुछ बताना चाहता था, मैंने उससे कहा, हम कल सुबह जा कर, मीटियो और पुलीस दोनों को सब कु सब्सक्राइब में शामिल थी, सर हमारा प्लान बिल्कुल परफेक्ट था, पचास करोड की हीरे हमारे जेब में थे और इस बात की वो खबर तक नहीं है, लेकिन संजीव एंड मोमेंट पे सारा प्लान बिगाडने वाला थी, तो और मैं क्या कर्थी सर, इसलिए जिन आदम एक गलती जरूर करता है, वो गलती जो उसे जेल की सलाकों के पीछे पचाने के लिए काफी होती है, जैसे कि तुम लोग, अब बाकी की जिन्दगी गुजरेगी तुमारी जेल की कालगोट्री में. झालिभाने में पलती है, जिन्या वी क्यूती है, तुम छुम को क्या था चटता है.